गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और सेमेस्टर एग्जाम्स के रिज़ल्ट के बारे में कि Ma 1st Semester और Ma3rdsemester का रिज़ल्ट कब पब्लिश होगा। तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। चलो शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा, GNDU और सेमेस्टर एग्ज़ाम्स 15 नवंबर 2023 से शुरू हो गए थे और 23 दिसंबर 2023 को कंप्लीट भी हो गए थे। उसके बाद सभी स्टूडेंट्स की answer sheet GNDU examination department पहुंच गई थी और आंसर शीट्स की चेकिंग भी शुरू हो गई है। और जो आपके और सेमेस्टर एग्ज़ाम्स के रिज़ल्ट हैं वो 14-15 फरवरी से पब्लिश होने शुरू हो जाएंगे। और अब बात करते हैं कि एमए क्लासेस का रिज़ल्ट कब पब्लिश होगा। तो Ma 1st Semester का रिज़ल्ट 9 मार्च से 29 मार्च के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा। Ma3rdsemester का रिज़ल्ट 7 मार्च से 27 मार्च के बीच बीच में पब्लिश हो जाएगा। तो सबसे पहले थर्ड सेमेस्टर के रिज़ल्ट पब्लिश होंगे और उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर वालों के। तो जैसे ही कोई और अपडेट आती है आपके रिज़ल्ट के बारे में हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तब तक आप सब इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी फ्रेंड्स के साथ, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। Thank you.